नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको पिछले जन्म का कर्ज नामक एक बहुत ही सुंदर कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कहानी पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में जय श्री कृष्णा जरूर लिखिए। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। एक समय की बात है, विदर्भ देश में एक ब्राह्मण अपनी पत्नी के साथ रहते थे। वह ब्राह्मण बहुत ही गरीब थे, लेकिन वह अत्यंत बुद्धिमान और मेहनती थे। जब तक वह निर्धन थे तब तक उन्हें धन की अधिक लालसा नहीं थी, लेकिन अपनी मेहनत के जोर पर जैसे तैसे उनके पास धन का संग्रह होने लगा। तब वह दिन रात उस धन को बढ़ाने की चिंता में डूबे रहते। उनकी पत्नी भी धन की अत्यधिक लालची स्त्री थी। आप तो जानते ही हैं कि धन की तृष्णा ऐसी होती है जो बढ़ते धन के साथ साथ बढ़ती ही जाती है। वह ब्राह्मण अब ऐसा सोचता था कि काश उसे कोई ऐसी युक्ति मिल जाए जिससे कुछ ही दिनों में धन में हजारों गुना बढ़ोतरी हो जाए। पहले वह धन को चंचल और हाथ का मैल समझता था और कहता था, धन का क्या है, वह तो हमेशा आता जाता रहता है। लेकिन तब वह मूर्ख था। अब उसकी आंखें खुल गई थीं और वह धन का अत्यधिक संग्रह करने लगा। उस धन से दान धर्म आदि करने लगा तथा वह साधु और महात्माओं की सेवा में लगा रहता था। पहले उसकी ईश्वर में बड़ी ही श्रद्धा थी, किंतु समय के साथ साथ धन के लालच की भड़कती हुई ज्वाला ने उनके अन्य सभी सद्गुणों को भी जला दिया। धन की लालसा ने उसकी अंतरात्मा को हमेशा के लिए नष्ट कर दिया। पहले जब भी ब्राह्मण के द्वार पर कोई साधु महात्मा आते तो उनका मुख फूलों की तरह खिल उठता था, परंतु अब आदर सत्कार के समय मुख पर निराशा और मायूसी ही रहती। एक बार की बात है, शाम का समय था। ब्राह्मण के द्वार पर एक साधु आकर रुके और बोले, हे पुत्र, मैं एक यात्री हूँ और आगे हरिद्वार को जाना है। आज की रात बिताने के लिए साधु को स्थान मिल जाए तो अच्छा होगा। मैं बड़ी ही आशा से आपके द्वार पर आया हूँ। उस साधु का मुख संतोष की मूर्ति था, आंखों में अमृत और मुंह में शहद सी मिठास थी, जिस कारण से ब्राह्मण का हृदय भक्ति भाव से भर गया और वह उन्हें प्रणाम करते हुए बोला, जरूर महात्मा जी, आपकी सेवा करना तो मेरा परम धर्म है। तब वे साधु मुस्कुराते हुए कहते हैं, बेटा, आजकल के समय में तुम्हारे जैसे भक्ति भाव वाले पुरुष कहीं विरले ही मिलते हैं। इस संसार से धर्म का प्रभाव ही जैसे उठ गया है। इस प्रकार से साधु के मुख से अपनी प्रशंसा सुनकर ब्राह्मण का हृदय खिल उठा। उसको ऐसा प्रतीत हुआ मानो उसे स्वर्ग में ही स्थान मिल गया हो। उसके होठों पर शब्द आ ही गए थे, लेकिन उन्हें दबा दिया और कहा, महाराज, अगर हम आप जैसे संतों की सेवा नहीं करेंगे तो इस मानव जीवन का क्या लाभ। ऐसा कहते हुए ब्राह्मण उन महात्मा को अपने घर के अंदर ले गया।
जब उन्होंने घर में प्रवेश किया तब ब्राह्मण ने उनके स्वागत सत्कार में कोई कमी नहीं छोड़ी। उनके खाने के लिए स्वादिष्ट भोजन बनवाया, नाना प्रकार की मिठाई बनवाई। उसके बाद दाल और सब्जियों में इतना घी डाला जैसे नदी की धारा में जल बहता है। भले ही ब्राह्मण उन महात्मा को इतने पौष्टिक आहार देने के पक्ष में नहीं थे, लेकिन महात्मा की बातों में कुछ ऐसी शक्तियां थीं कि उनके बरसों पुराने विचार चंद पलों में ऐसे बदल गए जैसे सूखी धरती पर एक दिन की बारिश से हरियाली छा जाती है। इस भक्ति भाव से महात्मा का दिल खुश हो गया। रात भर बातें होती रहीं, ज्ञान और भक्ति की चर्चाएं चलती रहीं। अंत में ब्राह्मण ने पूछा, महात्मा आप साधु कैसे बने? साधु ने हंसकर उत्तर दिया, बेटा बुढ़ापा आ गया है, अब क्या सारी उम्र गृहस्थी में ही फंसा रहूंगा? कुछ हरि भजन भी तो करना चाहिए। ईश्वर की कृपा से मैंने बहुत धन कमाया है। मेरे चार पुत्र हैं और एक कन्या भी है। अब सारी धन दौलत उन्हें बांट दी है और अब तीर्थ यात्रा को जा रहा हूँ। कुछ समय के पश्चात ब्राह्मण ने साधु की तरफ देखा और पूछा, तो आपने अपना सब कुछ बच्चों को दे दिया या अपने पास भी रखा है? तभी साधु ने उत्तर दिया, बेटा मेरे हाथ में जो यह लाठी देख रहे हो यह अंदर से खोखली है। इसमें मैंने पाँच सौ स्वर्ण मुद्राएं डाल रखी हैं। यात्रा में कभी-कभी धन की आवश्यकता भी पड़ती है। यह कहते कहते साधु बाबा को नींद लग गई, लेकिन ब्राह्मण की आंखें जाग रही थीं और यह सारी बातें उसकी पत्नी ने भी सुनी तथा जान ली थी। अब रात्रि का पहला पहर बीत गया था। वह बार बार महात्मा की लाठी को देख रहा था और मन ही मन कुछ सोच रहा था। अब उसके अंदर लोभ की माया का संचार हुआ, किंतु उसकी अंतरात्मा उसे इस घृणित कार्य को करने से रोक रही थी। वहीं मन की दुरात्मा स्वर्ण मुद्राएं पाने की जिद पर अड़ गई। कुछ समय के इस संघर्ष में ही उसके मन का बुरा हाल हो चुका था। तभी ब्राह्मण की पत्नी उसके पास आकर बैठ जाती है और कहती है, स्वामी आप किस गहरी चिंता में डूबे हैं? क्या आप भी वही कुटिल मनसा से सोच रहे हैं जो मैं भी सोच रही हूँ? इन महात्मा ने तो अपनी खूब सेवा करवा ली है, अब इन्हें इसका कुछ तो हर्जाना भरना पड़ेगा। तब ब्राह्मण कहता है, भगवान मेरे मन में बड़ी ही दुविधा हो रही है। हमारा कर्तव्य है कि अतिथि की सेवा करें, किंतु अगर हम इनके धन को चुराते हैं तो पाप होगा। शायद हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। तब ब्राह्मण की पत्नी कहती हैं, अजी आप कैसे फिजूल की बातें कर रहे हो? इन महात्मा की उम्र ढल चुकी है और क्या पता कब यह मृत्यु को प्राप्त हो जाएंगे। वैसे भी अब यह अनाथ हैं और अपना अंतिम समय बिताने हेतु हरिद्वार जा रहे हैं। आप अपने मन को मत रोको और इन स्वर्ण मुद्राओं को ले लो।
मुझे लगता है ईश्वर भी यही चाहते हैं। इसी कारण से यह महात्मा यहाँ पधारे हैं और जो बात सबसे गुप्त रखनी चाहिए उसे ही आपको बता दी है। तब ब्राह्मण कहते हैं, ठीक है। अंत में लोभ ने धर्म को हरा दिया। ब्राह्मण ने लाठी उठाई, पर उसके हाथ पैर कांप रहे थे। उसकी अंतरात्मा ने एक बार फिर से फड़फड़ाना शुरू कर दिया, लेकिन लोभ के दृढ़ हाथों ने उसे दबा दिया। तभी ब्राह्मण और उसकी पत्नी ने लाठी खोली और उसमें से स्वर्ण मुद्राओं को निकाल लिया और उनकी जगह सामान्य लोहे के सिक्के भर दिए। अगले दिन प्रातः महात्मा ब्राह्मण और उसकी पत्नी से विनम्रता पूर्वक आज्ञा लेकर स्नान आदि करके अपनी अगली यात्रा के लिए तैयार हो गए। किंतु ब्राह्मण का दिल अभी भी जोर जोर से धड़क रहा था। उसे डर था कि कहीं साधु बाबा को शक न हो जाए। इस ख्याल से उसका चेहरा पीला पड़ता जा रहा था, लेकिन महात्मा को इस बात की कोई खबर ही नहीं थी। वे तो हंसते हुए बातें कर रहे थे और रात की मेहमान नवाजी के लिए बार बार धन्यवाद दे रहे थे। अपितु जाते समय ब्राह्मण ने कहा, महात्मा जी, मेरे यहाँ संतान नहीं है। कृपया भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना करें कि हमारे यहाँ उनके जैसी ही संतान हो जाए। हम तो पापी हैं, हमारी प्रार्थनाओं का कोई असर नहीं हो सकता, किंतु आप तो महात्मा हैं, भगवान आपकी बात जरूर सुनेंगे। तभी मंद मुस्कान के साथ महात्मा जी ने उत्तर दिया, सुनेंगे या नहीं यह तो वही जाने, लेकिन मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूँ कि भगवान श्री कृष्ण तुम्हें संतान दें। इतना कहकर वे महात्मा वहां से चले गए। अब जैसे ब्राह्मण के सिर से एक बड़ा बोझ हट गया था, उसे ऐसा लगा जैसे महात्मा जी के जाने के साथ ही उनके दिल से एक पत्थर हट गया हो। किंतु वे दोनों पति पत्नी इस चोरी के फल से नहीं बच सकते थे। यह बात ब्राह्मण का मन और मस्तिष्क भी अनुभव कर रहा था, परंतु वह दोनों इस चोरी के प्रकट होने से बहुत डरते थे। चोरी का प्रकट होना प्रत्यक्ष था, उसका फल भविष्य के किसी पर्दे में चुपचाप छिपकर सही अवसर की प्रतीक्षा में था। मनुष्य वर्तमान समय के सामने भविष्य की परवाह नहीं करता है। वहीं दूसरी ओर जब वे महात्मा हरिद्वार में पहुंचे तो उनका हृदय अत्यंत प्रसन्न हो गया। यहाँ साधु संतों को देखकर ऐसी प्रसन्नता हुई मानो उन्हें सभी देवताओं के साक्षात दर्शन हो गए हों। उनका मन ईश्वर भक्ति में लीन हो गया। फिर अगले दिन उन्होंने उस मंदिर के मुख्य रसोइया को बुलाकर कहा, महाराज, मैं यहाँ दर्शन हेतु तो आने वाले सभी यात्रियों के लिए अन्नदान करना चाहता हूँ और अब यही एक मेरी इच्छा बाकी है। कृपया आप हमें बताएं कि सभी लोगों के भोजन तथा निवास और वस्त्र दान के लिए कितना खर्च हो सकता है। तभी उस व्यक्ति ने कुछ हिसाब करते हुए बताया कि महाराज, अन्नदान, निवास और वस्त्रदान और अन्य सभी प्रकार के कार्यों के लिए कुल 400 स्वर्ण मुद्राएं लग सकती हैं या 10 से 20 कम या अधिक भी लग सकती हैं। क्या आपके पास इतना ज़्यादा और पर्याप्त धन है? ठीक है, मैं इसका प्रबंध करता हूँ। आप बस कल के सभी कार्यक्रमों का आयोजन करो। ऐसा कहकर वे गंगा स्नान के लिए चले गए। फिर अगले दिन उनके कहे अनुसार उस रसोइये ने पूरा आयोजन किया। हरिद्वार के परिसर में बड़ी ही धूमधाम और खुशी के साथ अन्नदान, वस्त्रदान, भोजन आदि कार्यों को संपन्न किया गया। वहां मौजूद सभी लोग यह देखकर खुशी से कहने लगे, महात्मा स्वयं गरीब होकर भी कितने उदार हैं और जिनके पास धन की कोई कमी नहीं होती वे व्यर्थ के दिखावेबाजी में लुटा देते हैं, बेटों के विवाह पर उड़ा देते हैं, परंतु धर्म की राह पर एक कौड़ी भी खर्च नहीं करते। यह एक नेक दिल मनुष्य है जिसने अपना धर्म समझा और धर्म के सामने धन का मोह नहीं देखा। अपनी प्रशंसा सुनकर महात्मा की खुशी का कोई ठिकाना न रहा। उनका हृदय आनंद से भर के प्रसन्न हो रहा था, किंतु वहीं दूसरी ओर उनका भाग्य रो रहा था। जब संध्या हुई तो महात्मा ने अपने कमरे का दरवाजा बंद किया और लाठी को खोलकर देखा। लाठी के अंदर लोहे के सिक्के देखकर उनका हृदय कांप गया। उन्हें ऐसा प्रतीत हुआ मानो वह कोई भयानक स्वप्न देख रहे हों। उन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। वह चाहते थे कि यह स्वप्न जल्द से जल्द टूट जाए, पर यह कोई ऐसा स्वप्न नहीं था जिससे नींद खुल जाए। उन्होंने बार बार अपनी आंखें मलमल करके देखा, पर सिक्के लोहे के थे। अब उन महात्मा को थोड़ी ही देर में रसोइयों को हिसाब कर उनका धन लौटाना था। उन्होंने सोचा, अब क्या होगा। अपमान की छवि उनकी आंखों के सामने खिंच गई और वह कहने लगे, हे प्रभु, आप मुझे क्षमा करें। और महात्मा कांपते हुए खड़े हो गए। उन्हें अपमान का ख्याल अपमान से भी ज्यादा डरावना लग रहा था। अब उनमें इसे सहन करने की शक्ति नहीं थी। वे कुछ देर तक सोचते रहे और उन्होंने अचानक से दरवाज़ा बंद कर दिया और साथ ही उम्मीदों के द्वार भी बंद हो गए। निराशा ने हर तरफ से उन्हें हरा के रख दिया। महात्मा का चेहरा मृत व्यक्ति की तरह सफेद पड़ गया था और उनकी मौत हो गई। जहां सुबह बहुत सुखपूर्वक और शांत थी, लेकिन किसे पता था कि शाम इतनी दुखद होगी। कुछ ही समय बाद यह घटना का चारों ओर बोलबाला होगा। यह सब देखकर उस रसोइये ने ही महात्मा का अंतिम संस्कार किया और फिर से भगवान का नाम लेकर अपने काम में लग गया। वे महात्मा तो मर गए, लेकिन उनका आशीर्वाद अभी भी जीवित था। एक साल के भीतर ही उस ब्राह्मण के घर में एक पुत्र का जन्म हुआ। इस अवसर पर ब्राह्मण ऐसे प्रसन्न था मानो सारे संसार का धन उसे मिल गया हो। अब तो अंधेरे घर में प्रकाश छा गया था। जैसे जैसे ब्राह्मण का बालक आयु में बढ़ता जाता, ब्राह्मण की कामनाएं पल्ला पसार रही थी।
ब्राह्मण के पुत्र बहुत ही सुशील और भगवान का उपासक बालक था। उसकी तीक्ष्ण बुद्धि देखकर आश्चर्य होता था। लोग कहते थे कि यह कुल का नाम बढ़ाएगा। ब्राह्मण यह सुनकर फूले न समाता। उसकी शरारतों और चंचलता को देखकर उसका प्यार और भी बढ़ता जाता। इसी प्रकार छह वर्ष बीत गए। ब्राह्मण के पुत्र शिक्षा ग्रहण करने हेतु तो आश्रम में गया। वहां भी उसके गुणों का विकास होने लगा। वह हमेशा अपनी कक्षा में अव्वल आया करता। ब्राह्मण यह देखकर ईश्वर को धन्यवाद करता था, लेकिन कभी-कभी जब उसे उन महात्मा के साथ अपने दुर्व्यवहार की याद आती तो उसके दिल में चुभन होती और उसकी आत्मा पर एक अनजाना सा डर छा जाता। उसे बार-बार अपने ऊपर गुस्सा आता था। वह अक्सर मन ही मन दुखी होता रहता और मन ही मन कहता, मेरी बुद्धि कैसी खोटी थी, मैंने ऐसी मूर्खता क्यों की। लेकिन बीता हुआ समय उसके हाथ में नहीं आ सकता था। उसने स्वर्ण की 500 मुद्राओं को एक लाल वस्त्र में बांधकर संदूक में रख दिया और यह निश्चय किया कि यह मुद्राएं वह उन महात्मा को वापस दे देगा। फिर उसने महात्मा की खोज शुरू कर दी। कई लोगों को भेजा, लेकिन वह उन महात्मा तक नहीं पहुंच सके। इतना समय बीत गया कि अब ब्राह्मण उस घटना को भूल गया था, परंतु वह ब्राह्मण मुद्राएं अभी भी एक लाल वस्त्र में लिपटी हुई उसी संदूक में पड़ी थी। समय गुजरता गया और अब ब्राह्मण का बेटा 20 वर्ष का हो गया। साथ ही उसे एक बीमारी ने जकड़ा और ब्राह्मण के बेटे के इलाज में काफी धन का खर्चा हो रहा था। एक दिन अचानक ब्राह्मण अपनी पत्नी और बेटे के साथ हरिद्वार के लिए निकल पड़ा। वहां पहुंचकर वे सभी एक सराय में ठहरे। वहां ब्राह्मण को पता चला कि उसके बेटे का व्यवहार साधुओं जैसा हो रहा है, उसके अंदर वैराग्य आ रहा है। वह दिन रात साधुओं के डेरे में समय बिताता और जब भी किसी दीन दीन दुखी या गरीब को देखता उसकी मदद करता। इसे देखकर ब्राह्मण बहुत परेशान होता था, पर वह कुछ नहीं कर पाता। ब्राह्मण की वह इकलौती संतान थी। उसके मुख देखकर ब्राह्मण का क्रोध शांत होता। वह बहुत सोचता था, परंतु अपने बेटे के इस स्वभाव का कारण उसे समझ में नहीं आता था। फिर दूसरे दिन संध्या के समय ब्राह्मण के बेटा भजन कर अपने सराय की तरफ लौट रहा था कि रास्ते में एक बूढ़ा आदमी उसे रोता हुआ मिला। तब ब्राह्मण के बेटे ने आश्चर्य से पूछा, भाई रोते क्यों हो? तब वह बूढ़ा आदमी कहने लगा, बेटा क्या कहूँ, कहते हुए लज्जा आती है। अगर तुम जानना ही चाहते हो तो सुनो, मैं गंगा जी में डूबकर अपना जीवन समाप्त करने जा रहा हूँ, क्योंकि मुझे व्यापार में घाटा हुआ है और मेरे सिर पर बहुत सा कर्ज है। व्यापार में भी नुकसान हुआ है और कर्ज भी है। तब ब्राह्मण का बेटा कहता है, पर यह तो छोटी सी बात है। उस बूढ़े व्यक्ति ने अजीब और गरीब नजरों से ब्राह्मण के पुत्र की ओर देखते हुए कहा, मुझे अपना कर्ज चुकाना है, नहीं तो मेरे पास आत्महत्या करने के अलावा कोई विकल्प ही नहीं है। तब ब्राह्मण के बेटे कुछ देर तक चुप रहा। यह मौन उस दुर्भाग्यशाली बूढ़े व्यक्ति के लिए एक उम्मीद बन रहा था। उसके आंसू थम गए और फिर ब्राह्मण के बेटे ने पूछा, महाराज आपको कितने धन की आवश्यकता है, कृपया आप हमें बताएं।
जब इंसान निराश और हताश होता है तब उसे हर कदम पर उम्मीद नजर आती है। उस बूढ़े व्यक्ति ने हिसाब लगाकर जवाब दिया और कहा, मेरे सिर पर लगभग 500 स्वर्ण मुद्राओं का कर्ज है। ब्राह्मण के बेटे फिर से कुछ देर के लिए चुप रहा। फिर उसने कहा, महाराज आप चिंता मत कीजिए, आप बस इसी गंगा के तट पर मेरी प्रतीक्षा करो, बस मैं अभी वापस आता हूँ, आपके लिए मैं कहीं से धन का संग्रह करके आता हूँ। तब बूढ़े आदमी ने कहा, बेटा यहीं पास में ही मेरी एक धर्मशाला है, तुम वहीं आ जाओ। उसी समय ब्राह्मण का बेटा भागते हुए वापस सराय में आ पहुंचा। उस समय उसके हृदय में हलचल सी मची हुई थी। उसका चित्त व्याकुल था। वह चाहता था कि जितनी जल्दी हो सके बूढ़े बाबा का संकट दूर कर दे। उसे किसी दिव्य शक्ति ने विश्वास दिला दिया था कि इस बूढ़े बाबा की सहायता करना मेरा धर्म है। वह एक विशेष भावुकता के साथ अपनी सराय पर पहुंचा। तब उसके माता और पिता दोनों कहीं बाहर गए हुए थे। अब ब्राह्मण का बेटे का रास्ता साफ हो गया था। उसने संदूक पर जो ताला लगा हुआ था उसे एक पत्थर से तोड़ दिया। फिर उसने संदूक को खंगालना शुरू किया। ब्राह्मण के बेटे के हाथ में वह लाल वस्त्र आ गया। उसने उसे कांपते हाथों से खोला और उसका दिल कमल की तरह खिल उठा। उस रूमाल में पूरी 500 स्वर्ण मुद्राएं थीं। यह वही सोने की मुद्राएं थीं जिन्हें ब्राह्मण ने कभी एक महात्मा से चुराया था। जब मुद्राओं की गिनती की तो वे पूरी 500 ही निकली। ब्राह्मण के बेटे का दिल प्रसन्नता से भर गया और उसने वह मुद्राएं अपनी जेब में डाली और वस्त्र को वापस संदूक में रख दिया तथा अति उत्साह के साथ उसी बूढ़े बाबा के पास पहुंचा और उन्हें वह मुद्राएं दी। हर व्यक्ति को पूर्व जन्म का कर्ज चुकाना ही पड़ता है। यह बूढ़े बाबा वही रसोइये हैं जिन्होंने उस महात्मा का अन्नदान और भंडारे का आयोजन किया था, किंतु उनके आत्महत्या करने के कारण इनको ही धन की हानि हुई थी और ब्राह्मण का पुत्र वही महात्मा है जो उस ब्राह्मण के घर में जन्म लेकर अपना कर्जा चुकाकर मुक्त हुआ। अब ब्राह्मण का बेटा वापस लौटा तो उसके मन में एक अनोखी शांति थी, मानो कि उसका जन्म इसी कार्य को पूर्ण करने हेतु हुआ था। अब उसकी बीमारी ने उसके प्राणों की आहुति ले ली। वहीं जब दूसरे दिन सुबह यह बात ब्राह्मण और ब्राह्मण की पत्नी को पता चली कि उनका पुत्र मृत्यु को प्राप्त हो चुका है, इस दुख के कारण उनका हृदय अत्यंत पीड़ा से भर गया और निराशा के साथ उन्होंने भी अपने प्राणों को त्याग दिया। जब उन तीनों की मृत्यु हुई तो उस रसोइये ने उनका अंतिम संस्कार किया। जब उन तीनों की आत्माओं को यमराज के दरबार में लाया गया तब यमराज ने ब्राह्मण के बेटे को स्वर्ग में भेज दिया। वहीं दूसरी ओर ब्राह्मण और उसकी पत्नी को घोर नरक में डाल दिया। इसके बाद उन दोनों को ही अपाहिज बनाकर धरती लोक पर कुत्ते के रूप में जन्म लेकर वापस भेज दिया। जो भी मनुष्य अपने जीवन में कर्ज नहीं चुकाते हैं उन्हें जन्म जन्मांतर तक कष्ट भोगने पड़ते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये कहानी? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।